लोग सबा में आज का दिन सीधा सीधा इस अंतर को दिखाने वाला रहा कि लगातार तीन बार प्रदान मंत्री बनकर इतियास रचने वाले नरेंद्र मोधी और तीन बार के अथक प्रयास के बावजूद कॉंग्रेस को सो सीट भी ना दिला पाने वाले राहूल गांधी का फ अर शक्स को आज गलत साबित कर दिया आज राहूल गांधी के पास बड़ा मौका भी था पहली बार वो नेता विपक्ष के तौर पर संसद में बोल रहे लेकिन उन्होंने संसद में जो किया उससे तो क्लियर हो गया बॉस कि राहूल गांधी अपनी पुरानी इमेज से बा इंकार तो कूट-कूट कर भरा था लेकिन फैट्स मिसिंग थे संसदिय परमपराओं का अपमान तो भरा हुआ था लेकिन कई बार सच से दूर दूर तक का वास्ता नहीं दिखा उनके बाशन में और इसलिए संसद में खूब बवाल भी हुआ जी हंगामा हुआ और ये जान मंतरी नरेंदर मोधी, ग्री मंतरी अमिशा और रक्षा मंतरी राजनाथ सिंग तक को खड़े होकर उन्हें या तो टोकना पड़ा या सच्चाई से सामना करवाना पड़ा राहूल गांदी के पूरे भाशन में आज जो हुआ उसकी हाइलाइट्स आपको दिखाऊंगा उसमें कहां कहां फैक्ट्स नहीं थे वो फैक्ट्स बताऊंगा ये भी बताऊंगा कि उस बाशन में कितना सच और कितना गलत बयान राहूल गांदी ने दिया लेकिन पहले आप देख लीजे कि आज संसद में दो घंटे कितना बवाल मचा फिर बताता हूँ कि राहूल गांदी सड़क वाली राजनीती संसद में लेकर क्यों आ ले जे समिदान इख जाए थल्स देख अचाए भ उवाल रेफिउड झानल एंग उथा है सिर्षप जी की फोटों है थे भाल पाने संद्स दॉश लॉक्ते एक मिन्ट में पाने सार शिवजी की फोटों मना है एक एक मिन्ट एक मिन्ट एक मिन्ट और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं, वो 24 गंटा हिंसा, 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 नफरत, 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 असत्य, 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 करोड़ों लोग अपने आपको घर्व सही हिंदू कहते हैं, क्या वो जबी लोग हिंसा की बात करते हैं? विशह बहुत गंबीर है पूरे हिंदू समाज को तुन्षक कहना यह गंबीर विशह है इनको मापी महाँनी चाहिए आर्टिकल 25 जो है और यह पार्लमेंट सम्विधान से चलता है इनको मापी महाँनी चाहिए अयोधिया से शुरू करता हूँ सर नमस्कार अयोधिया ने आपको मैसे बेजा तो उनको यह सत्यापन नहीं करते है अपने स्टेटमेंट का तो उनको सदन और देश से और अगनी वीरों से मापी माँनी चाहिए मने इतना हलका पुलका कैसे स्टेटमेंट दे सकता है लीडर अपोजिशन लोग संत्र ने और सम्विधान ने मुझे सिखाया है कि मुझे विपश के नेता को जमभीर्टा से लेना चाहिए नेता प्रतिपक्ष बनना और नेता प्रतिपक्ष के योग्य बनना ये दो बहुत अलग-अलग बाते होती हैं और राहूल गांदी ने आज इसे साबित कर दिया आज राहूल गांदी के पूरे भाषण से उनकी वही राजनीती एक बार फिर दिखी जिस राजनीती में उन पर आरा जक्ता, गलत बयानी और भ्रम से एक अलग नेरेटिव बनाने की कोशिश करने के आरूप लगते रहे हैं हालकि ये नेरेटिव कई बार रिजेक्ट हो चुका है, लेकिन इस बार चुनाव में ये हद्कंडा थोड़ा बोच चल गया है तो राहूल गांदी को लग रहा है कि इसी के सारे वो आगे की राजनीती कर सकते हैं लेकिन बहुत दिक्कत ये है कि राहूल गांदी पिछले 10-12 साल से सिर्फ खुद की एक बोल्ड और निडर इमेज बनाने की कोशिश में इतना डूबे हैं कि वो एक ही गलती बार बार कर रहे है क्योंकि अगर आप राहूल गांदी के भाषन का पूरा निचोड देखेंगे ना तो उसमें कुछ भी नया नहीं है मतलब कई बार तो ऐसा लगा कि वो सदन में नहीं किसी चुनावी रैली में बोल रहे है स्पीकर की तरफ देखकर बोलने के बजाए कई बार पीचे देखकर बात कर रहे हैं जबकि नियम है कि आप स्पीकर को संबोधित कीजिएगा वो पीचे देखकर बोलने लग जा जा जाए थे नेता विपक्ष के तोर पर उनकी स्पीच में सीरियसने स्कम स्टन्ट बाजी ज़्यादा दिख रही थी और इस पूरे भाशन को सुनकर ऐसा लगा कि राहूल गांदी खुद की ब्रैंडिंग कर रहे थे वो ये दिखाने की कोशिश कर रहे थे कि उनके अंदर का एंग्री मैन अभी जिन्दा है वही एकलोते नेता हैं जो नरिंदर मोदी से अकेले रड़ सकते हैं और ये साबित करने का प्रयास वो पिछले 10-12 साथ से कर रहे हैं कभी अध्यादेश अपनी सरकार में फाड़ कर उनको दिखाना होता है कि मैं तो करांतिकारी हूँ कभी बोलते मैं बोलूँगा तो भुकम पा जाएगा और अब भी वही बात कि डरना नहीं है डरना नहीं है 2013 में आप देखें ना उनको याद होगा आपको कि अध्यादेश फाड़ दिये थे अपनी सरकार में 2016 में बोले संसद में भुकम पा जाएगा अध्यादेश फाड़ने की बात कई थी आज भी राहूल गांदी का यही नेरेटिव था कि वह अकेले सब संबाल सकते हैं राहूल गांदी ने कैसे डरो मत का नेरेटिव बेचा एक बार सुनिए आप याद कीजिए कि कैसे वो अपनी छवी चमकाने में लगे हुए पिछले 12 साल से उसके बाद आगे की बात बताता हूँ देश अहिंसा का देश है ये देश डर का देश नहीं है तो हमारे सारे के सारे महापुर्शों ने अहिंसा की बात की डर मिटाने की बात की डरो मत डराऊ मत और दूसरी तरफ शिव जी कहते हैं डरो मत डराऊ मत दरसल राहुल गांधी की हालत उस छात्र की तरह है जो गाए पर निबंद रटकर आए और चाहे जो पूछलो कुस्चन पेपर निबं तो गाए पर ही लिखे है वैसे ही राहुल गांधी की गाड़ी अडानी अंबानी और डरो मत से आगे ही नहीं बढ़ती बोलना कुछ हो वो गाड़ी उसी रास्ते पर गुमा कर ले आते, उसी ट्रैक पर ले आते और इसी चक्कर में कई बार गलती कर बैठते आज उन्होंने अपनी स्पीच में BJP पर अटैक करने के चकर में कि डरो मट, डरो मट के चकर में या बीजेपी डराती है डराती है के चक्कर में उन्होंने हिंदूओं को लेकर ऐसा कह दिया जिस पर बड़ा बवाल हो गया और उन्हें कहना नहीं चाहिए थे राउल गांदी ने कह दिया कि जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं 24 गंटे हिंसा की बात करते हैं पर संसद में आऊ हंगामा हो गया लोग सबा में बीजेपी की तरफ से फौरण राउल गांदी से माफी मांगने की बात होने लगी कहा गया कि राउल गांदी पूरे हिंदू समाज को हिंसक कैसे कह सकते हैं बाई अहिंसा की बात करते हैं त्रिशूल को जमी में गार देते हैं और जो लोग अपने आपको हिंदू कहते हैं वो 24 गंटा हिंसा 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 नफरत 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 असत्य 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 हिंदू धर्म में साफ लिखता है सत्य के साथ खड़ा होना चाहिए सत्य से पीछे नहीं हटना चाहिए सत्य से नहीं धरना चाहिए राहूल गांदी के इस बयान के बाद लोकसभा में खुद काफी देड़ तक हंगामा हूँ खुद पीम मोदी खड़े हुए और राहूल गांदी के बयान के उन्होंने आलोचना की राहूल गानी ने हिंदू समाज को हिंसक कहा पीम मोदी ने इसको बताया इस बात को उठाया और इसे बेहत गंबीर आरू लगाते वे कहा कि जिस तरह से पूरे हिंदू समाज को हिंसक कहा जा रहा है वो गंबीर विशह है एक बार प्रदान मंत्री मोधी को सुनिये, फिर राउल गानी ने इसके बाद पीम मोधी पर क्या कहा वो भी सुनमाता हूँ नरेंद्र मोधी ऐसे खड़े होकर कभी बोलते नहीं है किसी के भाषण के बीचे आपने नहीं देखा होगा, लेकिन आज बोले हो, कि आप कैसे ऐसे हिंदुओं के लिए बोल रहे हैं, इतना ही नहीं, राउल गान्दी ने बात ही ऐसी बोली कि लोगसबा स्पीकर को भी उन्हें टोकना पड़ा लोगसबा स्पीकर ओम बिर्ला ने राउल गान्दी से कहा कि बोलते समय ध्यान रखना चाहिएगी किसी की भावना को टेस्ट न पहुचे एक बार स्पीकर को सुनिए, फिर सुनाओंगा कि कैसे राउल गान्दी ने स्पीकर की भी बात को अंसुना कर दिए आप प्रतिपश के नेता हैं, किसी की भावनाओं को टेस्ट न पहुचे ऐसा कमी होता है जब संसद के अंदर खुद प्रधान मंत्री उठकर किसी बात के लिए टोके लोगसबा स्पीकर भी समझाएं, लेकिन राउल गान्दी किसी की बात सुनने वाले है लोगसबा स्पीकर के समझाने के बात, राउल गान्दी ने कहा कि नरेंदर मोदी पूरा हिंदू समाज नहीं, बीजेपी और संग वाले पूरा हिंदू समाज नहीं है मतलब उसको भी फिर डिफेंड करने लगे, सुनिए राउल गान्दी को फिर आपको बताऊंगा कि कैसे हम इस शाने राउल गान्दी को हिंदू वाले बयान पर आई नहीं नहीं नहीं, नरेंदर मोदी जी पूरा हिंदू समाज नहीं है, बीजेपी पूरा हिंदू समाज RSS पूरा हिंदू समाज नहीं है अगर नरेंद्र मोधी, BJP, RSS पूरा हिंदू समाज नहीं है तो उनका नाम लेके बोलते ना भाई कि जो लोग RSS जो है वो हिंसा फेलाती है नरेंद्र मोधी हिंसा फेलाते है BJP हिंसा फेलाती है आप कहरें जो लोग अपने आपको हिंदू बोलते हैं, वो हिंसक होते हैं सीधा उनका नाम लेना था पिर हिंदूओ को हिंसक बताकर राहूल गांदी फसते दिखे तो कहने लगे कि प्यएमधी या बीजे पी, या संग पूरा हिंदू समाज नहीं है हमेशा ने राहूल गांदी का बयान दोराते वे कहा कि राहूल गांदी ने खास तोर पर कहा है कि जो खुद को हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते है क्या राहूल गांदी को पता नहीं कि इस देश में करोडों लोग हैं जो खुद को गर्ब से हिंदू कहते हैं और अमिश्या ने तो कहा कि राहूल गांदी को माफी मांगनी चाहिए एक बार अमिश्या का भी बयान सुनिए फिर राहूल गांदी के हिंदू इंसक वाले बयान पर प्रियंका गांदी ने सबाई दिये वो भी जुन्माता हूँ मैं फीर से रिपीट करना चाहता हूँ उनका वाक्य था जो अपने आपको हिंदू कहते हैं वो हिंसा की बात करते हैं हिंसा करते हैं मानवर इस देश में साइद इनको मालूम नहीं है करोड़ों लोग अपने आपको घर्व से हिंदू कहते हैं क्या वो सभी लोग हिंसा की बात करते हैं, हिंसा करते हैं, हिंसा की बावना को किसी धर्म के साथ जोगना और ये सदन में और सन्वाइदानिक पथ पर बेटे हुए व्यक्ति ने मैं मानता हूं मानेवर, उन्होंने इसकी माफी मागनी चाहिए राहूल गांदी मावी मांगने वाले थे, मावी नहीं मांगे वो, जब राहूल गांदी जनसाद में खड़े होकर इस तरह की बाते करते हैं, जिस पर बीजेपी सीधे सीधे हिंदू विरोधी होने का आरोप लगाती है, तो आपको ये भी ध्यान रखना चाहिए, ये राहू राहूल गांदी की वही कॉंग्रेस है, जिसकी सरकारों में भगवान राम के अस्तित्व को ही नकारने वाली बाते की गई थे, ये राहूल गांदी की वही कॉंग्रेस है, जिसके नेताओं ने सत्ता में रहते वे हिंदू आतंगबाद, भगवा आतंगबाद की थियोरी ब क्या वो हिंदू वोटर्स को भी इंसक बता रहे हैं क्या और अगर वो बीजेपी के बारे में ऐसा बोल रहे है तो क्या बीजेपी को मिले सारे हिंदू वोटर आध्या राहूल गांधी के हिसाब से इंसक हैं क्या क्योंकि CSDS के post-pol survey के मुताबिक अगर आप देखिएगा या जो आखड़ा है कि किसको कितना वोट मिला 2024 का चुनाव 2024 कॉंग्रेस को वोट कॉंग्रेस को वोट मिले टोटल वोट 13 करोड 67 लाक वोट मिले कॉंग्रेस को इसमें भी तो करोड हिंदू है बहुत ठीक है मुसल्मानों ने भी आपको भरबर के वोट दिया होगा फिर भी कई करोड हिंदू होंगे अगर आप सारे हिंदू के लिए कह रहे हैं तो सवाल उठेगा कि क्या इसमें जो हिंदू आपको वोट कर रहे हैं कि आप उनको भी हिंसक मानते हैं और अगर आप सारे हिंदू के लिए नहीं बोल रहे हैं आप कहने हैं कि BJP के लोग और BJP से जुड़े हुए लोग तो BJP को 23 करोड 23 करोड 69 लाग वोट मिले है नहीं दिये हैं इसमें तो बड़ी संक्या में हिंदू है तो BJP के लिए जिस हिंदू ने बोट कर दिया, क्या वो हिंसक है? करोड़ों हिंदू जो बीजेपी को सपोर्ट किये, वो क्या हिंसक हो गए? कोई पूछे राहूल गांदी से लोग सबा में हिंदूों को हिंसा से जोडने वाला बयान कोंग्रेस को भारी पड़ सकता है. राहूल गांदी तो जोश-जोश में बोल गए?